साथियों, जब हम स्वतंत्रता संग्राम की बात करते हैं, तो हमारे मन में सीधे 19-20 सदी का विचार आता है. लेकिन ये भी एक कथ्य है, कि इन आंदलोनों की नीव बहुत पहले रखी गई थी. भारत की आज़ादी के आंदलन को सदीयों पहले से चले आ रहे, अनेक आंदलनों से उर्जा मिली थी. भारत की आध्यात्मिक और सांस्कृति के एक्ता को भक्ती आंदलन ने मजबूत करने का काम किया था. भक्ती यूग में हिंदुस्तान के हर छेत्र, हर इलाके, पूर पस्ची, मुत्तर, दक्षिन, हर दिशा में हमारे संतों ने, महंतों ने, आचारियों ने, देश की चेत्रा को जागरू रखने का अभीरत, अभीराम प्रयास किया. अगर दक्षिन की बात करें, तो मद्वाचारिय, निम्बकाचारिय, वलवाचारिय, रामानुजाचारिय हुए, अगर पस्चिम की तरब नजर करें, तो मिरा भाई, एकना, तुकाराम, रामदास, नर्सी मेता, अगर उत्तर की तरफ नजर करें, तो संतरामानन, कबीरदास, गोश्वामी तुलसी दास, सुर्दास, गुरुनारक देव, संतर रहिदास, अन गिनत महापुरुष, पूर्वक की तरफ देखें, इतने सारे नाम है, चैतन्य वहाप्रभु और सिवत संकर देव जैसे संतों के विचारों से, समाज को उर्जा मिलती रही, बक्ती काल के इसी खंड में, रस्खान, सुर्दास, मलिक महमज जायसी, केशवदास, विद्यापती, न जाने कितने महान वेक्तित्व, कितने महान वेक्तित्व हुए, जिन्होंने अपनी रचनाओं के ओ, और रचनाओं से, समाज को सुधारने का भी, आगे बढ़ने का गी, और प्रगति का मार्ग दिखाया, भक्ति काल में इन पुन्य आत्माओं ने, जन जन के भीतर, एक्ता के साथ खड़े होने का, जजबा पैदा किया, इसके कारण, ये आंदोलन, हर ख्षेत्रिय सिमा से बहार निकल कर, भारत के कौने कौने में पहुँचा, हर पंत, हर वर्ग, हर जाती के लोग, बक्ति के अधिश्ठान पर, स्वाभिमान और सांस्कृतिक दरोर के लिए खड़े हो गए, बक्ति आंदोलन का वो डोर, और बक्ति आंदोलन वो डोर थी, जिसने सदियों से संगर सुरत भारत को सामुहित चेतना और आत्म विश्वात से भर दिया, साथियों, भक्ति का ये विशाय तब तक आगे नहीं बढ़ सकता, जब तक महान काली भक्त, स्री रामकृष्ण परमहुजी की चर्चान हो, वो महान संत जिनके कारण भारत को स्वामी विवेकानन मिले, स्वामी विवेकानन, भक्ति, ज्ञान और कर्म तीनों को अपने में समाये हुए थे, उन्होंने भक्ति का दायरा बढ़ाते हुए, हर व्यक्ति में दिव्यता को देखना शुरू किया, उन्होंने ब्यक्ति और संस्थान के निर्मान पर बल देते हुए कर्म को भी अभ्यवक्ति दी प्रेर्णा दी चाथियों बक्ति आंदोलन के सैंक्डों वर्षों के कालखन के साथ साथ देश में कर्म आंदोलन भी चला सद्यों से भारत के लोग गुलामी और सामराज जवात से लड़ रहे थे चाहे वो छत्रपती सिवाजी महराज हो महरणा प्रताब हो जांसी के रानी लक्ष्मिबाई हो कित्तूर की रानी चिन्नमा हो या फिर भगवान बिरसा मुंडा का ससस्त संग्राम हो अन्याय और सोशन के विरुद सामान्य नागरिकों के तब त्याग और तरपन की कर्म कठोर साधना अपने चरम पर थी ये भविश्य में हमारे स्वतंत्रता संग्राम की बहुत बड़ी प्रेणा बनी साथियों जब भक्ति और कर्म की धाराएं पूर्बहार थी तो उसके साथ साथ ज्यान की सरीता का ये नूतन त्रिमेनी संगम आजादी के आंदोलन की चेतना बन गया था आजादी की ललक में भाव भक्ति की प्रेणा भरपूर थी समय की मांग थी कि ज्यान के अधिस्थान पर आजादी की जंग जितने के लिए बैचारिक आंदोलन भी खड़ा किया जाए और साथ ही उजवल भावी भारत के निर्मान के लिए नई पीडी को तैयार भी किया ज और हमें बहुत बड़ी और इसमें बहुत बड़ी भूमी का निभाई उस समय स्थापित हुई कई प्रतिस्थित स्विक्षन समस्थानों ने विश्व विध्यालायों ने विश्व भारती यूनिवर्सीटी हो, बनारद हिंदु विश्व विद्ध्याले हो, अलिगर्द मिन्सलिम उनिवर्सीटी हो, नेश्नल कॉलेज हो जो आज कल लहोर में है, मैसुर उनिवर्सीटी हो, त्रीची नेशनल कॉलेज हो, मात्मा गांधी काशी विद्यापीट हो, गुजराद विद्यापीट हो, विलिंग्डन कॉलेज हो, जामिया मिलिया इसमालिया हो, लखनो उनिवर्सिटी हो, पत्ना उनिवर्सिटी हो, दिल्ली विश्व विद्यालय हो, आंदर उनिवर्सिटी अन्ना मलाई उनिवर्सिटी हो ऐसे अनयक संस्तान उसी एक कालगंड में देश में स्तापिद हुए इन उनिवर्सिटीज में भारत की एक बिल्कुल नई विद्वत्ता का विकास हुआ इन सिक्षन संस्तावने भारत की आजादी के लिए चल रहे बैचारीक आंदोलन को नई उर्जा दी नई दिशा दी नई उंचाई दी बक्ती आंदोलन से हम एक जुड हुए ज्यान आंदोलन ने बहुदिक मजबूती दी और कर्मा आंदोलन ने हमें अपने हक के लिए लड़ाई का हौसला और साहस दिया सैंकड़ो वर्षों के कालखन में चले ये आंदोलन त्याग तपस्या और तरपन की अनूठी मिसाल बन गए थे इन आंदोलनों से प्रभावित होकर हजारों लोग आजादी की लड़ाई के बलिदान देने के लिए उस आजादी में बलिदान देने के लिए एक के बाद एक आगे आते रहे साथियों ज्यान के इस आंदोलन को गुरुदेव द्वारा स्थापित विश्व भारती विश्व विद्याले ने नई उर्जा दी थी गुरुदेव ने जिस तरह भारत की संस्कृति से जोडते हुए अपनी परंपराओं से जोडते हुए विश्व भारती को जो स्वरूब दिया उसने राष्ट वात की एक मजबूत पहचान देश के सामने रखी साथ साथ उन्होंने विश्व बंदूत्व पर भी उतना ही जोड दिया